क्या आप बिजनेस आइडियाज ढूंढ रहे हैं, स्टार्टअप आइडियाज ढूंढ रहे हैं जो आप अपने घर से शुरू कर सकते हैं या Residential एरिया में शुरू कर सकते हैं बिना अपने आस पड़ोस में किसी को तंग किए? तो इस Video में आपको पता चलेगा। इस Video में मैं आपको बताऊंगा कुछ बिजनेस आइडियाज जो आप शुरू कर सकते हैं अपने घर से, अपने Residential एरिया से, और उसको ग्रो करके अपना एक रेवेन्यू स्ट्रीम तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस Video को। नमस्ते, मैं Amboriish Nath, skill Yogi dot com का फाउंडर, और जैसे स्किल योगी में जानते हैं हम टीचर्स को मदद करते हैं ताकि वो आसानी से ऑनलाइन आ सके, पढ़ा सके and we provide the solution. और उसी के साथ साथ StartupYogis में हम आपको मदद करते हैं कैसे आप अपना जो स्टार्टअप बिजनेस है, स्मॉल बिजनेस है, उसको ग्रो कर सकते हैं और किस तरीके से एक सक्सेसफुल बिजनेस आप शुरू कर सकते हैं। तो अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पे आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आपको गाइडेंस चाहिए, कंसल्टेशन चाहिए, तो यहाँ पे नीचे दिए गए लिंक पे जाके आप कनेक्ट कर सकते हैं मेरे साथ, ताकि मैं आपको मदद कर सकूं आपके स्टार्टअप में जो भी प्रॉब्लम हो रहा है उसके रिगार्डिंग। तो चलिए इस Video को कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि Residential एरिया में अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, कोई भी प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस कुछ भी अगर करना चाहते हैं, कुछ चीज़ों को समझना बहुत ही ज़रूरी है। Residential एरिया बोलते हैं, कमर्शियल एरिया बोलते हैं, बहुत रीजन होता है, इसका बहुत बड़ा कारण होता है। So first you need to understand what to do and what to not do, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। अगर आपको यही पता नहीं है कि ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, तो फिर बहुत कंफ्यूजन होता है। सबसे पहला चीज, जब आप Residential एरिया में काम करने वाले हैं या बिजनेस शुरू करने वाले हैं, सबसे पहला चीज कि बहुत ही कम आवाज या बिना आवाज का काम करें। अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोलना चाहते हैं जहां पे सारा दिन घैं घैं मशीन का आवाज चलता रहता है, तो लोग आपको रेजिस्ट करेंगे, लोग अपोज करेंगे, लोग गाली देंगे और वहां पे आपको वर्क परमिट शायद से मिलेगा, शायद से नहीं मिलेगा, शायद से मिलेगा, शायद से नहीं मिलेगा। तो इसलिए सबसे पहला चीज है, सबसे बड़ा प्रायोरिटी है कि there should be less noise and there should be और इफ पॉसिबल नो नॉइज। जितना आवाज होगा आसपास में लोग उतना डिस्टर्ब होंगे because it's a residential area, so please keep that in mind. Second चीज जो है वो है यहाँ पे आपका जितना लोगों का मूवमेंट जितना कम होगा उतना अच्छा होगा। अगर आप सोचिए कि एक स्कूल खोल के रखा हुआ है आपने Residential एरिया में या प्ले स्कूल खोल के रखा हुआ है, डेली आपका 100 200 300 लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, तो लोग जब आएंगे जाएंगे तो वहां पे लोगों का मूवमेंट होगा, आवाज होगा, लोग बात करेंगे, वहां पे ठेला लगेगा, झालमुड़ी वाले आएंगे, बहुत सारे लोग आएंगे, वहां पे क्या होगा, केओस शुरू हो जाएगा। इसलिए आप देखोगे स्कूल के बाहर या कहीं पे भी जहां पे ज्यादा लोग जाते हैं आते हैं, किसी भी फैक्ट्री में जाके आप देखो वहां पे लोग जब जाते हैं आते हैं, लोग बात करते हैं एक दूसरे के साथ, बातचीत करते हैं, कोई गाना बजाता है, so obviously it creates a lot of noise and also with lot of movement pollution भी बहुत ज्यादा बढ़ता है। सो यहाँ पे जब भी आप Residential एरिया में काम कर रहे हैं, just make sure that there is very less movement और नो मूवमेंट ऑफ पीपल। जितना कम मूवमेंट होगा उतना अच्छा है। तीसरा चीज है वो ये है कि रिस्क इन्वॉल्व ज्यादा नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर आप कोई भी एक काम करना चाहते हैं जहां पे आपका फ्लेमेबल आइटम होता है या कोई भी स्पेशल स्पेशल चीज की जरूरत होती है, या मे बी आपका ऑक्सीजन सिलेंडर आपको यहाँ वहाँ लेके जाना पड़ता है। Oxygen cylinder itself is a very dangerous thing, क्योंकि ऑक्सीजन इट्स आग में, आग को बढ़ाने में, किसी एक्सप्लोजन में ऑक्सीजन इज रिक्वायर्ड।
तो आप जब ऑक्सीजन को लेके काम कर रहे हैं या किसी ऐसी चीज चीज को लेके काम कर रहे हैं, मे बी पेट्रोल को लेके काम कर रहे हैं, मे बी इन्फ्लेमेबल आइटम को लेके काम कर रहे हैं, मे बी ऐसी चीजों को लेके काम कर रहे हैं which is not really you know healthy, it's very risky and it's very deadly. So यहाँ पे जब आप Residential एरिया में काम कर रहे हैं, avoid using और doing any business which includes deadly risk. तो अगर आप ऐसे रिस्की काम करते हैं, कभी भी कोई भी अगर एक्सीडेंट होता है, आप देखोगे ऐसे बहुत सारे बस्ती में आग लग गई है, घर में आग लग गया है, बिकॉज कोई छोटा सा बिजनेस कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था, वहाँ पे फायर सेफ्टी नहीं था, आग लग गई। So please make sure that, क्योंकि Residential एरिया में लोग रहते हैं, whole family lives there, if something goes wrong it will it will really damage a lot of family. So please थोड़ा उस पर ध्यान रखें। चौथा चीज़ है वो ये है कि जब भी आप कोई Residential एरिया में बिजनेस कर रहे हैं तो यहाँ पे ऐसे टाइप के बिजनेसेस ना करें जिसमें आपको स्पेशल टाइप का लाइसेंस चाहिए होता है। फॉर एग्जांपल अगर आपको हेल्थ केयर फैसिलिटी शुरू करना है, मे बी आपको एक क्लिनिक शुरू करना है, मे बी आपको एक डेंटल क्लिनिक शुरू करना है, मे बी आप एक छोटा सा आपका टेस्टिंग फैसिलिटी खोलना चाहते हैं जहाँ पे आपका पैथोलॉजी ये सब लैब खोलना चाहते हैं, सो Residential एरिया में you won't be allowed because these are these require special licenses और यहाँ पे आपका डेडली और वो रिस्की चीज़ बहुत ज़्यादा हो जाता है। ऑल्सो यहाँ पे अगर आप दारू बेचना चाहते हैं, दारू बनाना चाहते हैं, अल्कोहल सर्व करना चाहते हैं, you require a special licence for that, जो आपको Residential एरिया में ज़रूर नहीं मिलेगा। तीसरा चीज़ है, अगर आप पेट्रोल फ्लेमेबल आइटम्स बेचते हैं या ऑक्सीजन सिलेंडर बेचते हैं, स्टोर करते हैं, तो Residential एरिया में वहाँ पे आपको स्पेशल लाइसेंस लेना पड़ता है अगर आप उसको बेचना चाहते हैं। बहुत लोग इलीगली कर रहे हैं, but to do that you need a special licence and it's because it's inflammable flammable item, please make sure that you have proper resources and safety. चौथा है ड्रग मेकिंग। अगर आप एक ड्रग मेकिंग, छोटा सा ड्रग मेकिंग आप शुरू करना चाहते हैं, it can be generic medicine. मैं ड्रग्स का मतलब ये नहीं बोल रहा हूँ कि गांजा गांजा हीरोइन कोकेन बनाने के लिए मैं वो नहीं कर रहा हूँ, बट यहाँ पे अगर लीगल ड्रग बनाना चाहते हैं, मे बी आप ड्रग का पैकिंग करना चाहते हैं, या मे बी आप जो आपका जेनेरिक मेडिसिन है वो बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक स्पेशल लाइसेंस लेना पड़ता है। सो, यहाँ पे जब, क्योंकि जब भी आप ड्रग बना रहे हैं, कोई भी चीज़ बना रहे हैं, a lot of items, a lot of products has to be used which is not really healthy and it's risky. So यहाँ पे आपको लाइसेंस लेना पड़ता है। So please select a business जहाँ पे आपको लाइसेंस नहीं चाहिए। फॉर एग्जांपल आप सिलाई का काम करना चाहते हो, आप कंसल्टेशन का काम करना चाहते हो, आप मे बी डिजिटल मार्केटिंग करना चाहते हो, जो मैं बोलने वाला हूँ आपको, यहाँ पे आपको लाइसेंस नहीं चाहिए होता है and it's not risky, so you can continue that. और पांचवा पॉइंट ये है कि यहाँ पे लेस रिसोर्सेज चाहिए होता है। लेस रिसोर्सेज का मतलब आपको स्पेस कम चाहिए होगा, आपको पानी कम चाहिए होगा, आपको पार्किंग स्पेस कम चाहिए होगा। स्पेस मतलब अगर आपके यहाँ पे पचास लोग काम कर रहे हैं, टू बी एच के फ्लैट में आप काम कर रहे हैं, पचास लोग कैसे रहेंगे वहाँ पे, कैसे काम करेंगे, पॉसिबल नहीं है। So you need a big space. So ऐसा आपको बिजनेस करना है जहाँ पे ज्यादा लोग रिक्वायर्ड नहीं है। दूसरा है, जितने ज्यादा लोग होंगे उतना उनका पानी का रिक्वायरमेंट ज्यादा होगा, क्योंकि वो नहाएंगे, कोई टॉयलेट करेगा, कोई बाथरूम जाएगा, कोई पानी पिएगा। So water requirement is very high. जितने लोग आएंगे उतना आपका वाटर कंजम्पशन ज़्यादा होगा। और Residential एरिया में वाटर कंजम्पशन अगर आप आपके तय लिमिट से ज़्यादा करते हैं तो लोग आपको ऑब्वियसली गाली देंगे। So just make sure that. And तीसरा चीज़ है, जब ज़्यादा लोगों का मूवमेंट होगा तो पार्किंग स्पेस भी चाहिए होगा, क्योंकि लोग आएंगे, अपने बाइक में आएंगे, साइकिल में आएंगे, गाड़ी में आएंगे, तो गाड़ी रखने का जगह नहीं होगा Residential एरिया में। एक अपार्टमेंट के लिए एक या दो आपका पार्किंग स्लॉट होता है। वहाँ पे अगर आपके डेली अगर बीस तीस चालीस लोग आते हैं तो सबको चार पाँच दस पार्किंग स्पेस चाहिए होगा, वो आपके पास होगा नहीं। So it will create a lot of problem. So just make sure that you are selecting a business which requires less resources to start off and grow. Just make sure to do that. तो आप किस तरीके का बिजनेस शुरू कर सकते हैं, what kind of businesses can you start? सबसे पहला जो प्रायोरिटी है वो ये है कि आप ऑनलाइन बिजनेस शुरू करो, क्योंकि जब भी आप कोई ऑनलाइन बिजनेस शुरू करते हो यहाँ पे आपको इनिशियल कोई ज़्यादा स्पेस की जरूरत नहीं पड़ती है। फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग अगर पकड़ लेते हैं, टेलीकॉलिंग का पकड़ लेते हैं, वेब या app development, content creation, online institute अगर आप शुरू करना चाहते हैं, जो हम स्किल योगी में करते हैं। स्किल योगी में हम क्या करते हैं, आप अपने घर से, अपने एक दस बाई दस या बारह बाई बारह के घर से आप अपना एक इंस्टीट्यूट चला सकते हो बहुत ही आसानी से। तो उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो स्किल योगी डॉट कॉम में जाके हमारे वेबसाइट को विजिट करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वहां पे आपको और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। और उसी के साथ साथ आप होम किचन भी शुरू कर सकते हैं। होम किचन का मतलब घर में, होम किचन में आपका एलपीजी गैस इन्वॉल्व है, बट सबके घर में गैस होता है, वही गैस आप यूज करो। आप अलग से तो दूसरा बड़ा बड़ा बर्नर तो नहीं लेके आ रहे हो, आप होम किचन आप शुरू कर सकते हो, वो सुविधा आप लोगों तक पहुंचा सकते हो। और उसी के साथ साथ आप ऑनलाइन काउंसलिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आप डॉक्टर, लॉयर या किसी ऐसे फील्ड में हैं जहां पे आपके पास एक्सपीरियंस, नॉलेज और एक्सपर्टीज है और लोग आपको थोड़ा सा पहचानते हैं, तो यहाँ पे आप ऑनलाइन काउंसलिंग या ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से आप अपने बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। आठवां जो चीज़ है, it's very interesting, जो मैंने एक बार शुरू किया था, वो ये है कि फोटो फ्रेम मैन्युफैक्चरिंग। जब आप फोटो फ्रेम की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, यहाँ पे जो भी इक्विपमेंट यूज होता है it's not very noisy, उसमें आवाज़ वैसा कुछ होता नहीं है। उसी के साथ साथ ज़्यादा लोगों की जरूरत नहीं होती है। You can easily start off a photo manufacturing business at your garage और single room itself, no problem at all. और यहाँ पे नेक्स्ट हो जाता है, अगर आप ट्रांसपोर्टर या कुरियर का फ्रेंचाइजी लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर डीटीडीसी का फ्रेंचाइजी लेते हैं, ब्लू डार्ट या किसी भी ट्रांसपोर्ट कंपनी का अगर फ्रेंचाइज लेते हैं, तो फिर आपको काउंटर में बैठना पड़ता है, लोग आएंगे, कुछ लोग आएंगे, हेलो हाई बोल के चले जाएंगे। आपको यहाँ पे ट्रक या ट्रैक्टर तो लाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप यहाँ पे फ्रेंचाइजी ओन कर रहे हैं, आपका कलेक्शन सेंटर है या डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर है। सो आप आसानी से अपना ट्रांसपोर्ट या कुरियर का फ्रेंचाइज शुरू कर सकते हैं। उसी के साथ साथ आप टेलरिंग या रीफिटिंग का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। टेलरिंग जैसे कि आपको ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं है, आप बहुत स्मार्ट हो, आपको पता होगा। आप बहुत ही आसानी से छोटा एक स्पेस में दो तीन लोग लोगों के साथ, दो तीन कारीगरों के साथ टेलरिंग और रीफिटिंग का बिजनेस शुरू कर सकते हैं, जहाँ पे आप लोकल Residential एरिया में जो भी महिलाएं हैं, जिसका भी ये रीफिटिंग या आपका टेलरिंग का रिक्वायरमेंट है, वो आपके पास आके आप उनका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हैं। और इसी तरीके से आप आसानी से अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो ये थे कुछ बिजनेस आइडियाज आपके लिए, किस तरीके से आप Residential एरिया में बिजनेस शुरू कर सकते हैं। आइडियाज तो बहुत है, पचास आइडियाज मैं आपको दे सकता हूं, पर ये वीडियो जो है, इस वीडियो का मतलब ये था, इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव ये था कि किस तरीके से आपको क्या-क्या ध्यान में रखना पड़ेगा जब आप कोई भी Residential एरिया में बिजनेस शुरू करने वाले हैं। क्योंकि जैसे मैंने कहा कि what to do what not to do, अगर आपको यही पता नहीं कि क्या करना है नहीं करना है तो आप ऐसा कुछ धंधा शुरू करोगे जहां पे आपको बाद में प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद I am pretty much sure that आपका जो भी डाउट था या जो भी प्रॉब्लम था वो सॉर्ट आउट हो गया है। So if you found this video useful then share this video, लोगों के साथ शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है you let us know. और उसी के साथ साथ आप हमारे Telegram Group के साथ भी जुड़ सकते हैं नीचे दिए गए लिंक पे, और आपका जो भी क्वेश्चन क्वेरी आप पूछ सकते हैं। We will definitely help you out with that. Thank you, take care, bye bye.